हेलो फ्रेंड्स तो आज हम अपनी चैप्टर फैब्रिक फाइवर की नेक्स्ट वीडियो लेकर आई हैं बाई लोजिक टू अपलाई तो हमने पिछली प्लास में पढ़ा था कि रियरिंग और सिल्क वों के बारे में हमने पढ़ा था तो इस वीडियो में हम आगे की प्रोसे किया जाता है और वो मार्केट में कैसे आती है तो देखते हैं आज की वीडियो में क्या प्रसेशिज होती है हूं ब्रैश्चवा ए जिया जाता है वो में द्ध्रकेट में क्याला ओ नंसें इंटो धूर्केट कोंट कोंस घुल आता है नंठीन इंट्विद ध्रिम नांठीन अठाशिवत इस प्रोसेस इस काल्ट रिलिंग जो कोकून होते हैं उनको क्लेक्ट कर लिया जाता है और उन्हें स्ट्रीम में डाल दिया जाता है मिन्स की वाटर के फ्लो में डाल दिया जाता है जिससे सिल्क फाइबर जो होते हैं वो कोकून से सेपरेट हो जाते हैं इस प्रोसेस को हम रेलिन के नाम से जहनते हैं तो आपको यह समझा गया होगा पूस्ण से वार्टर में फ्लोविंग वार्टर होते हैं उसमें हम कॉकॉंश को डाल ढायते हैं सभी कॉकॉंश को चैनल गσιे आरह दो नियुक्ड गॉंट कवादे व्युक्त लुक्त बेखते हैं इन फिक्चर में यह फोरींत कलर कोकून वाइट होते हैं तो इसलिए उनको डाए कि जाते हैं टीक्रेंट कलर से जाते हैं तो क्लार्फुल लग सकेझ डाकुरेटीव लग सके हैं अच्छे लग सकें तो next step है हमारा fourth step spinning and weaving the silk fibers are then spoon into threads which are woven into the silk cloth जो silk threads है उनको spin किया जाता है उनको thread में बनाने के लिए उनको twist किया जाता है स्पिन किया जाता है thread बनाने के लिए और फिर उनी threads को जैसे आप यहां देख सकते हैं बहुत ही fine threads होते हैं तो उनी threads को वोग कर दिया जाता है silk cloth के लिए तो यह कुछ आपके सामने टाइप से silk cloth के ओके तो हमारा एक यह do you know में से caution बनता है कि वर्ल्ड में silk कौन सबसे ज्यादा प्रोड्यूस का थे चाइना रैंक्स फर्स्ट इंडर वर्ल्ड इंच सिल्क प्रेडक्शन जो चाइना है वो सिल्क की प्रेडक्शन में वर्ल्ड में फर्स्ट रैंक कंस्यूम करता है लेकिन इंडिया पीछे नहीं है इंडिया इंडिया इस और सब्सक्रेड़ अब इस अब से जादे वाल में शील्क इंडिया प्रेडेवक्शन करते हैं साइकंड नंबर पर ओके तो आज हमारा चैप्टर यह वीडियो इतनी थी तो आगे के पार्ट में हमके लिए इस चप्टर के कीवर्ट्स और इंपोर्टेंट नॉट्स लेकर आएंगे प्लीज सब्सक्राइब दा चैनल लाइक दा चैनल